माहराश के बदलापुर में केजी क्लास में पढ़ने वाली दो बच्चियों के साथ यौन शोशन होता और भीड अपनी नाराजगी जतलानी के लिए इस तरह से रेलवे स्टेशन में उमर पढ़ती है। माहराश के बदलापुर में जो हो रहा है वो बहुत ही शर्नाक है दोस्तों। यानि की कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज जहां पर 31 साल की डॉक्टर के साथ दुशकर्म और फिर उसकी हत्या कर दी गई थी वो घटना थमी ही नहीं थी कि एक के बाद एक अलग-अलग सामने उभर कर आई थी और अब आपके सामने ये तस्वीर महराश्ट की भीड की नाराजगी देखिए दोस्तों और आप जानते हैं यहां पर क्या हुआ पुलीस ने लाठी चार्ज किया यहां पर कोई भी गोदी मीडिया नियूस चैनल यह नहीं करेगा कि लोगों के बादिकार का हनन हुआ है कोई भीड की आवाज नहीं उठाएगा उल्टा भारती जनता पार्टी नेता इस भीड के खटा होने को राजनीतिक साज़िश बता रहे हैं सबसे बड़ी बात एक नाच शिंदे पार्टी से जुड़े एक नेता का शर्मनाक बयान पत्रकार विवंची ने उसका जिक्र किया है दोस्तों और वो खबर क्या है एक पत्रकार पहुँशती हैं बदलापुर में जो दो बच्चियों के साथ यौन शूशन हुआ है वो कवर करने के लिए सबसे पहले दुनिया के सामने वही खबर लेकर आई थी आप जानते एक नाच शिं पमन महत्रे जो कि एक नाच शिंदे की पार्टी से जुड़े हुए हैं पूर्व मेयर हैं सीधा और सरल सवाल क्या इस मुद्दे को लेकर आप कहीं पर भी किसी प्राइम टाइम डिबेट में नाराजगी देखते हैं इसलिए मैंने आप से सवाल पूछा कि क्या बलातकारो पर हमारी प्रतिक्रिया इस बात पर निरभर करेगी कि अध्याचारी किस धर्म का है या अपराद किस राज़ में हो रहा है यानि कि अगर या आपराद भारती जन्ता पार्टी शासित राज्यों में होगा तो हम उस पर आवास बुलन्द नहीं करेंगे मैं समझना चाहता ह इस मुद्बे पर आदत ठाकरे का कड़ा बयान आया है वो बयान आपके स्क्रीन्स पर आदत ठाकरे अपने इस बयान में कह रहे हैं कि जिस तरह की प्रतिक्रिया बीजेपी गडबंधन सरकार की आई है बदलापुर में जो प्रोटेस चल रहा है जो प्रदर्शन चल रहा है वो शर्मनाक है आउट्रेजिस है वो क्या कहते हैं आपके स्क्रीन्स पर जिस तरह से लाठी चार्च की गई है वो शर्मनाक है जिस तरह से बीजेपी के एक MLA किसन राठोर ने ये कहा है कि ये सब एक पुलिटिकल स्टंट है वो शर्णनाक है वमन महत्रे जो कि एकनाश शिंदे के एक मेता है उन्होंने एक पत्रकार से कहा कि आप इसकी रिपोर्टिंग ऐसे कर रही है जैसे आप के साथ बलातकार हुआ है ये सरकार इस्तीफा क्यों ना दे आदित ठाकरे ने कहा कि क्या इस मुद्दे पर ग्रह मंत्री या फिर शिक्षा मंत्री ने कुछ कहा पुलीस को 13 घंटे लग गए F.I.R. दर्श करनी के लिए और वो भीड पर लाठी चार्ज भी कर रहे है चार साल से शक्ती बिल पर राष्ट पतिय महर क्यों नहीं लगाई गई है और सबसे शौकिंग बाद बदलापुर में इंटेनेट को बंद कर दिया गया है आदित ठाकरे का ये बयान आपके स्क्रीन्स पर मैं फिर आप से पूछना चाहता हूँ दोस्तों जिस वमन महत्रे ने पत्रकार से ये कहा कि आप इस खबर को ऐसे कर रही हैं जैसे आपके साथ बलातकार हुआ है गोदी मीडिया के प्राइम टाइम में आपने इस खबर को कितनी बार सुना क्या दोहरे माबदंड इस तरह से अपनाए जाएंगे मैं समझना चाहता हूँ क्यों मैं आपको दो खबरे दिखाना चाहता हूँ दोनों ही खबरे महराश से उभर कर आई है पहला बदलापुर में ये प्रदर्शन ये जो प्रदर्शन हो रहा है दोस्तों इसकी गूंज आप गोधी मीडिया में नहीं सुन रहे होंगे अब दूसरी खबर आपके स्क्रीन्स पर ये टाइम्स ओव इंडिया की खबर है महराश के अकोला में एक टीचर ने छे मासूम बच्चों को पॉर्ण दिखाया और साथ ही उनका यौन शोशन करता रहा उन्हें सेक्शुल असॉल्ट करता रहा कितनी बार आपने इस खबर को सुना है कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज की सीबियाई जाच हो रही है जो हूनी भी चाहिए मगर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ उत्त्रा खंड में एक नर्स के साथ एक व्यक्ती पहले तुशकर्म करता है और उसे मौत के घाट उतार देता है उस खबर को कितनी बार सुना आपने देहरादून की एक बस में एक मासूम के साथ गैंग रेप होता है उस खबर को कितनी बार सुना आपने इसी उत्त्रा खंड में अंकिता भंडारी की हत्या करने का आरोप किस पर लगता है भारतिये जनता पार्टी के नेता के बेटे पर और आप जानते हैं इस पूरे मामले में ये बात भी सामने उभर कर आई कि अंकिता भंडारी पर दबाव डाला जा रहा था एक बड़े नेता के साथ रात बिताने को लेकर क्या CBI ने इस बात की जाच की? क्या अंकिता भंडारी के माबाप का दर्द किसी के लिए कोई माइने नहीं रखता? क्या अंकिता भंडारी की कोई इज़त नहीं है? मैं बानता हूँ जिस व्यक्ति पर आरोप लगाया गया है वो इस वक्ट जेल में है मगर इस मामले की CBI जाच क्यों नहीं होनी चाहिए? आखर ये बात क्यों नहीं पता चलनी चाहिए कि किस नेता के बहाने अंकिता भंडारी पर दबाव डाला जा रहा था कि आप उसके साथ एक रात बिताएं और जब उसने मना कर दिया तो उसे मौत की खाट उतार दिया गया आखर क्यों? ये दोहरे माबदंड क्यों? दोस्तो एक की बाद एक महिलाओं के खिलाव जो आप रात सामने उभर कर आ रहे हैं ऐसा लग रहा है कि रातों को चलने का अधिकार अब महिलाओं के पास रहा ही नहीं ये जो बदलापुर घटना है इसमें दो मासूमों के साथ जी हाँ दो मासूमे के साथ यौन शोशन हुआ ये खबर क्या है? मैं चाहूंगा उसके एक एक शब पर आप गौर करें महराश के ठाने जिले के बदलापुर में केजी की थ्री और चार साल की दो बच्चियों से एक निजी स्कूल में यौन शोशन की घटना सामने आने के बाद हजारों की भीड यहां के लोकल ट्रेन के रेलवे ट्राक पर उतर आई भीड ने मंगलवार 20 अगस को पहले स्कूल में तोड़ फोड की फिर सुबह 8 बजे से शाम 6 बजे तक बदलापुर स्टेशन पर प्रदर्शन किया दस घंटे से ज्यादा लोकल ट्रेनों की आवाजा ही रुकी रही शाम को पुलीस ने लाठी चार्ज कर रेलवे ट्राक खाली करवाया काबिनिट मंत्री गिरीश महाजन प्रदर्शन कारियों से बाचीत करने के लिए बदलापुर स्टेशन पहुँचे परंतु उन्हें लोटना पड़ा इसके बाद उपमुक्य मंत्री देवेंद्र फड़नवीस ने SIT गठन का एलान कर दिया इसके लावा सरकार ने केस फास्ट ट्रैक कोट में चलाने की बात कही भीड पर लाठी चार्च किया गया भीड को हटाया गया मगर गोदी मीडिया जिस तरह से लगातार मंता बैनर जी सरकार पर निशाना सादरी थी वो सब आपने नहीं देखा मैंने खुद इस मंच पर मंता बैनर जी सरकार को कड़ घरे में खड़ा किया मैं लगातार उन से पूछ रहा था कि आप जो सड़क पर उतर आई हैं आप किसके खिलाब प्रदर्शन कर रही है हकीकत यह है कि अगर कोलकाता के एक अस्पताल में एक 31 साल की डॉक्टर के साथ दुषकर्म और उसके बाद उसके हत्या कर दी जाती है तो यह वही सोच वही संस्कृती का हिस्सा है वही सुरक्षा व्यवस्था का हिस्सा है जो मंता बैनर जी की सरकार वनने के बाद हुआ है तो स्वाभाव एकसी बात है ममता बैनर जी कट घरे में है, मगर अगर ममता बैनर जी कट घरे में है, तो भारती जनता पार्टी की उत्राखंड सरकार क्यों कट घरे में नहीं है, यूपी सरकार कट घरे में क्यों नहीं है, महराश्च सरकार कट घरे में क्यों नहीं है, सबसे doctors की सुरक्षा को लेकर वो सवाल क्या है दोस्तों मैं चाहूंगा आप उस पर गौर करें सवाल नमबर एक अस्पताल की सुरक्षा को लेकर क्या इंतजाम है क्या प्रवेश द्वार पर चेकिंग की सुविधा है सवाल नमबर तीन rest house की संख्या कितनी है ऐसे कमरों में क्या सुविधाएं दी जा रही है क्या अस्पताल की सभी क्षित्रों में cc tv कैमरा लगे है मरीजों की समस्या के समाधान का प्रशिक्षन दिया जाता है या नहीं क्या अस्पतालों के बाहर पुलीस चौकी है क्या समस्याओं की समाधान के लिए इंटरनल समितिया हैं कोट ने केंद्र सरकार से एक महिने के भीतर हलफ नामे के साथ ये जानकारी देने के लिए कही है मगर बड़ा सवाल कि कुलकाता में ये घटना होती है देश में आकरोश सामने उभर कर आता है फिल्म स्चार्ज जो हैं उस पर ट्वीट करते हैं बयाना देते हैं मगर क्या कुछ दिनों बाद हम एक बार फिर भूल जाएंगे हकीकत यह दोस्तों कि ये एक बीमारी के तौर पर है और ये बीमारी सिर्फ कोलकाता, दिल्ली, उत्तरपदेश, उत्तरा खंड में नहीं है ये बीमारी पूरे देश में है आप जानते हैं मल्यालम फिल्म इंडस्ट्री में महिला शोशन को लेकर एक हेमा कमिटी मनाई गई थी और इस हेमा कमिटी को लेकर जो findings है वो बहुत शोकिंग है क्योंकि हम लगातार यह सोच रहे थी कि जो मल्यालम फिल्म इंडस्ट्री है वो बहुत उधारवादी है, वो बहुत खुले सोचकी है हेमा कमिटी ये बताती है कि ना सिर्व महिलाओं बलकि बच्चों का भी यौन शोशन हो रहा था यह अपने आप में कितना शौकिंग है और आप जानते हैं ना यह हेमा कमिटी क्यों बनाई गई 2017 में एक चलती गाड़ी के अंदर एक मल्यालम फिल्म अक्ट्रिस का बलातकार होता है और उसके बाद पूरे केरल में इस बात को लेकर रोश उटता है नाराज़गी उटती है और फिर हेमा समिती बनाई जाती है कहने का अर्थ क्या है दोस्तों चाहे केरल हो उत्तरा खंड हो उत्तर पदेश हो पश्यम बंगाल हो दिल्ली हो महिलाओं के लिए कहीं कुछ सुरक्षित नहीं है हमारे राजनीतिक दल बार बार ये प्रमानित कर रहे हैं कि उनका घुसा इस बात पर निर्भर करेगा कि घटना कहां पर हुई है यानि कि अगर कोलकाता में घटना होती है तो भारती जनता पाटी सड़क पर उतरती है मगर अगर महराश में घटना होती है तो भीड पर लाठियां चलाई जाती है जब उत्तर पदेश या उत्तरा खंड में घटना होती है तो भारती जनता पाटी पूरी तरह से चुप रहती है ऐसा क्यों मैं समझना चाहता हूँ मैंने देखा कि कल राहूल गांदी जो हैं राय बरीली पहुँचे थे यहां पर एक दलित युवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई जब राहूल गांदी से कोलकाता के बारे में सवाल पूछा गया तब राहुल गांधी ने कहा कि आप मुद्दा भटकाने की कोशिश कर रहे हैं मैं राहुल को याद दिलाना चाहूंगा कि बलातकार और उसके बाद हत्या एक गंभीर घटना है अब तक आपको सामने आकर इस मुद्दे पर प्रतिक्रिया देनी चाहिए थी बातशीत करनी चाहिए थी प्रियंका गांधी वाडरा का भी ट्वीट सामने आया है आपको पत्रकारों से आकर अपनी वानी के जरिए अपनी बातों के जरिए रोश व्यक्त करना था क्या आपकी प्रतिक्रिया इस बात पर निर्भर करेगी कि ये घटना कहां पर हुई है क्या आपकी नजरों में औरतों की अस्मिता के बस यही माइने है दोस्तों सबसे शौकिंग बात जो भारतिय जनता पार्टी कोलकाता के अंदर प्रदर्शन कर रहे है उनके बारे में एक वीडियो वारिल हुरा है T.M.C. इस वीडियो में दावा कर रही है कि एक T.M.C. कारकरता के कपड़ों को नूचा गया और ये आरोब किसी और पर नहीं भाश्पा के कारकरताओं पर लग रहा है दावा ये भी किया जा रहा है कि उनकी 13 साल की बच्ची के साथ बत्तमीजी की गई उसे सेकशुली असौल्ट किया गया यानि कि आप महिलाओं के खिलाफ अपराद को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं और उस प्रदर्शन के दौरां एक दूसरे पोलिटिकल पार्टी की महिला के साथ आपने बत्तमीजी की उसकी अस्मिता पर प्रहार किया इसलिए मैं कह रहा हूँ दोस्तों महिला अस्मिता के मुद्दे पर हमारे राजनीतिक दलों में दोहरे माबदंड हैं घोर डबल स्टैंडर्ड्स हैं हकीकत यह है और कम से कम भारती जनता पार्टी के पास तो कहने का नैतिक अधिकार ही नहीं रह जाता क्योंकि जब आप बलातकारी राम रहीम को 21 दिन की फरलो पर रहा करते हैं तो आपके मनसूबों पर आपकी नियत पर सवाल उठता है अबिसार शेर्मा को दीजे अजासत नमस्कार स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजे सच में मेरा साथी बनिये बहुत आसान है दोस्तों इस जॉइन बटन को दबाईए और आपके सामने आएंगी ये तीन विकल्प इन में से एक चुनिये और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिये